Good morning everyone. उम्मीद है आपकी रीट परीक्षा की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी और आप लोग पूरी तरह आश्वस्त होंगे कि आप इस परीक्षा में सफल रहेंगे। लेकिन बहुत से ऐसे भी हमारे छात्र होंगे, कुछ भाई बहन ऐसे होंगे जो अब भी बहुत ज़्यादा प्रेशर महसूस कर रहे होंगे परीक्षा की तिथि को लेकर। कुछ लोग ऐसे हैं जो इसलिए प्रेशर महसूस कर रहे होंगे कि परीक्षा आने तक मेरा सिलेबस ही याद नहीं होगा। तो मैं उन सभी दोस्तों के लिए एक चीज़ कहना चाहता हूँ, इसलिए मैं इस वीडियो पे आया हूँ। अक्सर मैं आपकी परीक्षा काल में वीडियो नहीं बना रहा हूँ, इसकी वजह बड़ी गंभीर है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि इस समय आपको सोशल मीडिया से दूर रहने की ज़रूरत है। रेगुलर अगर वीडियो बनाऊँगा तो आप लोग उसके इंतज़ार में रहेंगे, आपका समय ख़राब होगा। दूसरी चीज़, किताबों की जगह कोई वीडियो नहीं ले सकता, तो आप अपनी किताबों से पढ़ें, वो ज़्यादा आपके लिए बेहतर है। एक प्रोफेसर साहब हुआ करते थे और उन प्रोफेसर साहब ने अपने छात्रों की परीक्षा लेने की सोची। अब वो किस तरह परीक्षा लेते हैं ये आप देखिए। कक्षा में आते हैं और सभी से कहते हैं कि मैं आज आपका एक एग्ज़ाम लूँगा। बच्चे उस एग्ज़ाम के लिए मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं थे, उन्होंने सोचा भी नहीं था कि आज हमें एग्ज़ाम ले आ, देना होगा। वो बड़े कंफ्यूज्ड होते हैं, परप्लेक्स्ड होते हैं और अपने प्रोफेसर की तरफ देखते हैं। प्रोफेसर साहब बच्चों को नज़रअंदाज करते हुए शीट्स बांटते हैं। जब वो तीस शीट्स बांट चुके कक्षा को, उसके बाद वो बच्चों से कहते हैं कि फ्लिप ओवर, पेज को पलटिए और अब आप पेपर सॉल्व कीजिए। बच्चे फ्लिप ओवर करते हैं और क्या देखते हैं कि उस पेज पर कुछ नहीं है, सिर्फ एक ब्लैक डॉट है। बच्चे और ज़्यादा परप्लेक्स्ड हैं, कंफ्यूज्ड हैं। वो प्रोफेसर साहब की तरफ देखते हैं लेकिन वो ध्यान ही नहीं देते। समय शुरू होता है, करीब तीस मिनट का वो पेपर होता है, परीक्षा ख़त्म हो जाती है। प्रोफेसर साहब सबकी कॉपियाँ चेक करते हैं। जब वो तीस की तीस कॉपियाँ चेक करते हैं तो वो देखते हैं कि बच्चे इस तरह से लिख रहे हैं। उसके अंदर कुछ बच्चे लिखते हैं कि ये एक फुल स्टॉप है, कुछ बच्चे लिखते हैं कि ब्लैक डॉट से ये पता चलता है कि किसी ने इस कागज़ को यूज़ करने का प्रयास किया लेकिन बाद में अपना इरादा बदल दिया। And so many various explanations were given to the professor. सबकी कॉपियाँ चेक करने के बाद, सबके उत्तरों को कक्षा में पढ़ने के बाद प्रोफेसर साहब अपने बच्चों से कहते हैं कि देखिए, कागज़ सफ़ेद है, उस पर ब्लैक डॉट बहुत छोटा है, लेकिन आपका ध्यान उस ब्लैक डॉट पर गया, आपने जो भी एक्सप्लेनेशन दिया उस ब्लैक डॉट पर दिए। किसी ने भी उस उजले पक्ष पे ध्यान नहीं दिया, उस सफ़ेद शीट पर ध्यान नहीं दिया। कहीं किसी ने ये नहीं लिखा कि ये एक सफ़ेद शीट है और इस पर एक काला डॉट है। यही आपकी मानसिक दशा है इस समय। आपको नेगेटिविटी नज़र आ रही है, जो डार्क एरिया आपके जीवन में है, जो नेगेटिविटी है वो आपको तुरंत दिख जाती है, आपका ध्यान सीधा वहीं आकर्षित होता है। आप ये नहीं देख रहे कि आपके पक्ष में कितनी चीज़ें, उस तरफ आपका ध्यान नहीं जाता है। अब चूंकि आप अपना ध्यान डार्क चीज़ों की ओर रख रहे हैं, आप इस तरफ ध्यान ही नहीं देते कि कितनी चीज़ें आपके पक्ष में हैं इस समय, तो जाहिर सी बात है आप हमेशा दबाव महसूस करेंगे। You will always be under pressure.
तो ऐसी स्थिति में अब आपको ये समझना है कि ये जो रीट परीक्षा है या कोई सी भी परीक्षा है, ये आपकी मानसिक ताकत की परीक्षा है। ये एक ऐसी परीक्षा है जो आपके डिसीजन मेकिंग की परीक्षा है, न कि मेमोरी की, मेमोरी का एग्जाम। मेमोरी का एग्जाम होता तो इसमें फिल इन द ब्लैंक्स होते। इसमें आपको चारों ऑप्शन दिए जाते हैं और उसके बाद आपसे ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि क्या आपने कभी एक या दो बार इन तथ्यों को पढ़ा है। अगर पढ़ा है तो आप उसमें से सही डिसीजन चुनिए। तो this is all about your decision making, it is not about only your memory. पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़, कुछ साथी ये सोचते हैं कि नहीं, अप्रैल बहुत करीब है, 25 अप्रैल एग्ज़ाम होगा, हमारी तैयारी पूरी नहीं है, सिलेबस पूरी तरह से कवर नहीं है। तो मैं उनसे ये कहना चाहूँगा कि देखिए, अभी भी आप अगर ये सोचते हैं कि मैं सिलेबस को दो बार भी ढंग से पढ़ लूँगा तो आपके लिए पर्याप्त है। अंतिम तीन घंटे में आपका दिमाग चलना चाहिए और अंतिम तीन घंटे में आपका दिमाग तभी चलेगा जब आप इसको परीक्षा हॉल में फ्री रख पाएंगे। कोई भी ऐसा मस्तिष्क जो प्रेशर में होता है, दबाव में होता है, वो कभी सही कार्य नहीं करता। तो अगर आप चाहते हैं कि एग्ज़ाम हॉल में आपका ब्रेन बिल्कुल सही फंक्शन करे तो आपको ये करना होगा, सीखना होगा कि आप दिमाग को फ्री कैसे रखें। याद रखिए, खोने के लिए आप में से किसी के भी पास कुछ भी नहीं है। आपको जो भी मिलेगा वो सिर्फ प्राप्ति ही कहलाएगी। अगर आप सफल हो जाते हैं तो प्राप्ति है, अगर आप सफल नहीं भी हो पाते हैं तो एक अनुभव आपकी ज़िंदगी में जुड़ जाएगा कि मेरी कमजोरियां कहाँ हैं। ये भी हम लोग नहीं कह सकते कि रीट की तैयारी के लिए पर्याप्त समय नहीं मिला, काफ़ी समय हमारे पास था और अभी भी काफ़ी समय है। मैं आपसे फिर कह रहा हूं कि अगर आपने इस सिलेबस को अभी भी 25 अप्रैल तक दो बार पढ़ लिया ढंग से, आप सफल हो जाएंगे। तो ज़िंदगी में नेगेटिविटी को देखना बंद कर दीजिए, पॉजिटिव एस्पेक्ट की तरफ ध्यान दीजिए। इस समय काफ़ी चीज़ें आपके फेवर में हैं, बस आपका ध्यान उधर नहीं जा रहा है और यही वजह है कि आपको ऐसा लगता है कि चारों तरफ अंधेरा है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि चारों तरफ अंधेरा है, रोशनी आपके इंतज़ार में है। ज़िंदगी में एक चीज़ हमेशा याद रखिए कि अगर आप ये एक्सपेक्टेशन करते हैं कि कोई बाहर से आएगा एंड हमें मोटिवेट करेगा और उसके मोटिवेशन की नाव के सहारे हम लोग सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ेंगे, तो आप इस गलतफहमी को भी दिमाग से निकाल दीजिए। हमें इनसाइड आउट मोटिवेशन के बारे में सोचना है। इनसाइड आउट मोटिवेशन यानी जो आपके दिल में पैदा हो, आपके वजूद में पैदा हो, आपकी पर्सनालिटी में पैदा हो और आपकी, आपके काम में, आपके कार्य करने में वो दिखे, आपके परीक्षा परिणाम में वो दिखे। आप लक्ष्य प्रेरित रहिए, व्यक्ति प्रेरित नहीं। और आपका लक्ष्य इस समय रीट है, तो मुझे पूरी उम्मीद है आप लोग बहुत बेटर तरीके से परफॉर्म करेंगे। किसी तरह के प्रेशर में आने की ज़रूरत नहीं है। हमारे पास काफ़ी समय है, 30-35 दिन, 40 दिन पर्याप्त होते हैं। अभी भी आप सिलेबस को दो बार पढ़ेंगे तो काफ़ी समस्याएं आपकी हल हो जाएगी।
आखिरी चीज़ मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि जिस तरह से कमेंट्स थे कि मैं वीडियो नहीं बना रहा, तो उसकी सिर्फ एक वजह है, ये समय आपकी पढ़ाई का है, न कि सोशल मीडिया से कनेक्ट रहने का। ये वीडियो भी मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि काफ़ी बच्चे ऐसे कॉल मुझे करते हैं, मैसेज डालते हैं कि हमें मोटिवेशन की ज़रूरत है। तो आप किसी एक्सटर्नल मोटिवेशन के भरोसे मत रहिए, मोटिवेशन हमेशा अंदर से बाहर आना चाहिए। लक्ष्य प्रेरित रहिए, आपको किसी मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पहली चीज़। और दूसरा मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि ये जो परीक्षा है, मैं बता चुका हूँ कि डिसीजन मेकिंग का एग्ज़ाम है। आराम से सिलेबस को पढ़िए, दिमाग को फ्री रखिए। परीक्षा के अंतिम तीन घंटों में अगर आपका दिमाग चलेगा तो आप निश्चित तौर पर सफल रहेंगे। न सिर्फ सफल रहेंगे बल्कि बहुत बेहतरीन अंदाज में सफलता प्राप्त करेंगे। मेरी आशाएं, मेरा विश्वास और मेरा आशीर्वाद आप सबके साथ है। इसी तरह आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद।